दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक Indian confessional poetess Kamala Das की लिखी एक पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है the Old Playhouse. दोस्तों, ये जो पोएम है इनकी बाकी पोएम्स की तरह है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग सिर्फ इसको लाइन बाय लाइन नहीं समझेंगे, बल्कि इसकी समरी के साथ साथ एक्सप्लेनेशन भी इस वीडियो में दूंगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
The Old Playhouse, ये जो पोएम है Kamala Das ने लिखी है। हम सब जानते हैं कि Kamala Das ने अपने हस्बैंड को अपनी पोएट्री के ज़रिए काफ़ी फेमस किया है और वही चीज़ इनकी इस पोएम में भी साफ देखने को मिलती है। देखो, अब तक मैंने जितनी भी पोएम्स पढ़ाई हैं Kamala Das की, वो लाइन टू लाइन समरी बताई है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको समरी के साथ साथ कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा भी बताऊंगा ताकि आपको ये पोएम समझ में आए ढंग से। ठीक है, तो आप समझिए कि क्यों आपके सिलेबस में इस पोएम को डाला गया है। देखो, इस पोएम की स्टार्टिंग में वो बोलती हैं अपने हस्बैंड को कि वो अपने हस्बैंड के कंट्रोल में है। पोएम की स्टार्टिंग में वो खुद को स्वालो कहकर कंपेयर करती है, मतलब स्वालो एक छोटा सा बर्ड होता है, एक खूबसूरत सी छोटी सी चिड़िया, उससे खुद को कंपेयर कर रही है और अपने हस्बैंड को चिड़िया पकड़ने वाले से कि तुमने प्लानिंग करके एक स्वालो को अपने कंट्रोल में करने की कोशिश की, एक छोटी सी चिड़िया को लालच दी अपने प्यार की गर्मियों की, ताकि वो अपना घर भूल जाए। देखो, इस पोएम की स्टार्टिंग ऐसे क्यों रखी है इन्होंने, क्या है कि कई बर्ड्स होते हैं जो रॉ सीजन्स की वजह से, मतलब ठंडे सीजन्स होते हैं ना, ड्राई सीजन्स, ऑटम, विंटर, तो ये वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा दर्दनाक होते हैं ये सीज़न। तो कई बर्ड्स उठ, उड़कर ऐसे गर्म इलाकों में जाते हैं जहाँ पर उनको राहत मिले। तो एक बर्ड पकड़ने वाले ने एक स्वालो को, एक छोटे से बर्ड को लालच दी कि यहाँ पर गर्मियाँ कभी ख़त्म नहीं होगी, तुम अपने घर को भूल जाओ, तुम यहीं पर रह जाओ। इस तरीके से वो बोलती हैं, मतलब मेटाफर का यूज़ हुआ है यहाँ पर। कहती हैं कि मैं भी एक छोटी सी चिड़िया हूँ और मेरे हस्बैंड ने मुझे, मुझे लालच दी अपने प्यार की गर्मियों की, ताकि मैं अपना घर भूल जाऊँ। वो चिड़िया आसमान में उड़ने के लिए बनी थी, वो कहती हैं, उसका नेचर था कि वो आसमान में जहाँ चाहे वहाँ चली जाए, लेकिन तुमने उसे फांस लिया ताकि वो कहीं ना जा सके। यहाँ वो अपने हस्बैंड को इंडिकेट करते हुए बोल रही है कि शादी से पहले मैं बहुत खुश थी, जो चाहा वो करती थी, जैसे एक चिड़िया आसमान में ऊंचाइयों में जहाँ चाहे वहाँ उड़ सकती है, वैसे ही मैं तुम्हारे पास आई अपने आप को जानने के लिए। देखो, अक्सर ऐसा होता है कि शादी से पहले जवान लड़के अपनी प्रेमिकाओं को, बेलवेड को ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए, तरक्की करने के लिए काफ़ी उकसाते हैं।
जब लड़की को लगने लगता है कि वाकई में ये आदमी मुझे सपोर्ट करेगा, मतलब मुझे आगे बढ़ने में मदद करेगा शादी के बाद में भी, तो वो उसी से शादी करने की ज़िद ठान लेती है। लेकिन बाद में उन लड़कियों की ज़िंदगी बदल जाती है जब उन्हें पता चलता है कि उनके साथ में एक धोखा हुआ है। वही चीज़ यहाँ पर कमला दास बोल रही है कि मैं तो तुम्हारे पास खुद को जानने के लिए आई थी, लेकिन तुम तो सेल्फ सेंटर्ड आदमी निकले। मैं तो तुम्हारे बारे में जानने लगी, तुम्हारे पास आकर बस मुझे तुम्हारे बारे में जानने को मिला। तुम नहीं चाहते कि मैं नई चीज़ें सीखूं, बस मैं ये जानने में लग गई कि तुम्हें क्या अच्छा लगता है, तुम्हें क्या पसंद है, क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है। वो आगे बोलती है कि ऐसा बिल्कुल नहीं था कि तुम मुझे प्यार नहीं करते। कहने का मतलब वो बताती है कि ड्यूरिंग सेक्स, देखना यहाँ पर कमला दास की लगभग हर पोएम में आपको ये सेक्स की थीम मिलती है, मतलब काफ़ी सारी पोएम्स के अंदर, लेकिन वो सेक्स को वैसे इंडिकेट नहीं करती जैसे आप समझते हो। वो बोलती है कि ड्यूरिंग सेक्स मैं तुमको जब भी अपनी बॉडी की बॉडी से रिस्पॉन्स देती थी तुम बहुत खुश होते थे, लेकिन अगर यहाँ पर आप गहराई से सोचो तो आपको समझ में आएगा कि कमला दास फीमेल बॉडीज़ की आवाज़ है। वो बोलती है कि फिजिकल सेक्स होना इज़ not enough जब तक तुम अपने पार्टनर के रिस्पॉन्सेज नहीं समझते, जब तक उस सेक्स के अंदर कोई फीलिंग नहीं हो, तब तक वो लव मेकिंग लव मेकिंग नहीं होती। देखो, वो बताती है कि उनकी लव मेकिंग कैसे होती थी। वो इसके बारे में बताती है कि कैसे होती थी। ज़्यादातर शादी के बाद में ऐसे ही होती है काफ़ी लोगों की लव मेकिंग। वो बोलती हैं कि उनके हस्बैंड को कोई आइडिया नहीं था कि प्यार और अफेक्शन क्या होता है। उनके लिए वो सिर्फ एक हाउसवाइफ थी और रात के वक्त एक सेक्स पार्टनर। उस दौरान वो बहुत बुरी तरीके से उनको किस करते थे और अपना मुंह का सलाइवा उनके मुंह में डाल देते थे और बड़ा फोर्सफुली वो उनकी बॉडी को दबाते थे और लगभग बॉडी का हर पार्ट पेनिट्रेट करते थे। एक बार भी उनको ये रियलाइज़ नहीं हुआ कि वो फुल्ली सेटिस्फाइड हुई या नहीं। कहने का मतलब फिजिकली नहीं, इमोशनली। इमोशनली वो अनसेटिस्फाइड रहती थी। उन्हें कभी ये बात समझ में नहीं आई कि एक वाइफ को सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन के साथ साथ लव और अफेक्शन भी चाहिए होता है, जो उनकी लव मेकिंग में कमी थी। मतलब अंदर से जुड़ नहीं पाता आदमी। अब इन सब के बाद में वो बताती हैं कि वो डोमेस्टिक ड्यूटीज़ में फंस गई हैं, घर के घरेलू कामकाज में, और एक हाउसवाइफ बनकर रह गई हैं। वो बोलती हैं कि मुझे सिखाया गया, अपने हस्बैंड के लिए बोल रही हैं, हस्बैंड को बोल रही हैं कि मुझे सिखाया गया कि तुम्हारी चाय में शक्कर कितनी डालनी है। मुझे ये भी सिखाया गया कि टाइम पर तुम्हें विटामिन की गोलियां कैसे कैसे देनी है।
उस आदमी का ईगो इतना बड़ा था कि कभी कभी Kamala Das को गुलामों वाली फीलिंग आती थी कभी कभी ऐसा लगता है कभी कभी कई औरतों को ऐसा लगता है कि इनके सामने ना ही बोलो तो बेटर है, फालतू लड़ाई होगी। अपनी आइडेंटिटी तो लगभग उन्होंने खो ही दी थी कि वो भी एक इंसान है। धीरे धीरे ऐसा लग रहा था कि मेरा कद छोटा होता जा रहा है। Kamala Das बोल रही है कि मेरा कद छोटा होता जा रहा है, लगभग गायब सी हो गई हूँ मैं। खुद की कोई इच्छा या सोच बची नहीं थी। वो आदमी जब कभी भी सवाल पूछता था, ये बस गर्दन हिलाकर हाँ में जवाब देते थे थी। छोटी सी ज़िंदगी रह गई थी सिमट कर। मतलब एक हाउसवाइफ की ज़िंदगी क्या होती है, अपने हस्बैंड के आसपास ही घूमती है, एक छोटी सी ज़िंदगी होती है। दिमाग पर ये चीज़ें इतना ज़्यादा हावी हो गई थी इनके, मतलब चढ़ गई थी कि इनको अपनी पिछली ज़िंदगी बहुत याद आने लगी, ये तरसने लगी पिछली ज़िंदगी के लिए। बोलती है कि मेरे हस्बैंड के घर पर मुझे सफोकेशन होती थी। ऐसा नहीं था कि उस घर में एसी नहीं था, एसी था, लेकिन वो एक रूम सा था छोटा सा, जहाँ पर एक आर्टिफिशियल लाइट जलती रहती थी। मतलब एक इलेक्ट्रिक बल्ब था जो हमेशा जलता रहता था और खिड़की दरवाजे हमेशा बंद रहते थे, और रूम में एसी चलने के बावजूद भी मुझे सफोकेशन सी होती थी। उस घर की हवा में हमेशा मस्कुलिनिटी, मर्दानगी की बू आती थी। इवन फूलों को फूलों को प्लांट से काट के जो वाज होते हैं ना, उनमें सजाया गया था। लग रहा था कि वो प्लांट्स भी अपनी नेचुरल खुशबू खो बैठे थे, खो बैठे थे। ऐसा लग रहा था जैसे उनके हस्बैंड के पसीने की स्मेल उन प्लांट्स में आ गई है। उन्होंने लंबे टाइम से बाहर पक्षियों के गाने की आवाज़ नहीं सुनी थी, डांस नहीं देखा था। लग रहा था जैसे उनका दिमाग एक Old Playhouse बनकर रह गया है। Old Playhouse मतलब एक ऐसा थिएटर जहाँ पर कोई भी प्ले परफॉर्म नहीं करवाया जाता, जिसकी लाइट्स निकाल ली गई है, वो अब बिल्कुल वीरान सा हो गया है। ऐसा थिएटर बन गया था उनका दिमाग। फाइनली अब वो इन सब चीज़ों से छुटकारा चाहती हैं। वो एंड में बोलती हैं कि उनका हस्बैंड अब वही करेगा जो एक फिजिकली स्ट्रांग आदमी करता है, मतलब अपना लव और अफेक्शन दिखाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये चीज़ें धीरे धीरे उनको मार रही है। वो एंड में खुद को नार्सिसस से कंपेयर करती है, जो एक ग्रीक माइथोलॉजी का कैरेक्टर था, बड़ा हैंडसम था, जिसने पानी में अपना ही रिफ्लेक्शन देखा था। और यहीं पर ये पोएम ख़त्म होती है दोस्तों। देखो, यहाँ पर अपने हस्बैंड को ईविल बताना उनका मकसद नहीं है। अगर आप ऐसा समझ रहे हो ये पोएम पढ़ने के बाद में कि उन्होंने अपने हस्बैंड की बुराई की है इसके अंदर, तो नहीं, वो कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाहती है जो फीमेल बता नहीं पाती। वो कह रही है कि काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आदमी को समझनी चाहिए, जो समझता नहीं आदमी। एक फीमेल बॉडी हमेशा मेल बॉडी से अलग होती है, बॉडी नहीं दिमाग भी अलग होता है। फीमेल बॉडी को जो चाहिए होता है वो मेल को समझना होगा। वो कोई छोटी सी चिड़िया नहीं है जिसको वो कैद करके रख सकता है अपने पास में। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको ये पोएम समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।